हौसलों के तरकस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना, हौसलों के तरकस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना और हार जाना चाहे सब कुछ जिंदगी में, लेकिन एक बार सिर्फ एक बार जीतने की उम्मीद को जिंदा रखना। साथियों, एक और नई क्लास में आपका स्वागत है। वीडियो नंबर है 48, एक वीडियो एक टॉपिक वाली सीरीज में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे त्रिकोणमिति का एक बिल्कुल इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो कोण का परिवर्तन होता है। आपने अगर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पढ़ा होगा तो उसमें आपने पढ़ा होगा चतुर्थांश, है ना? पढ़ा है कि नहीं पढ़ा? नहीं पढ़ा तो मैं उसके बारे में कुछ यहाँ पे एक्सप्लेन कर दूंगा, बाकी मैं कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में बताऊंगा, ठीक है। जैसे साइन नब्बे माइनस थीटा है तो इसका मान कैसे निकालेंगे? इसके पीछे की क्लास में आपने एक दो क्लास में देखा होगा कि साइन पैंतालीस अंश का मान क्या होगा, साइन साठ अंश का मान, साइन नब्बे अंश का मान देखा था ना। अगर हम नब्बे के ऊपर जाएं, साइन 120 अंश का मान, डेढ़ सौ का मान, साइन 180 अंश का मान, तो वो सब कैसे निकालते हैं? वो यहीं से निकलता है, यही सब जुगाड़ से निकलता है। बताता हूं कैसे। चलो पहले ये चीज आ जाए कि साइन नब्बे माइनस थीटा ये क्या होगा, बताइए। बताता हूं, पहले मैं आपको इसको समझाऊंगा, बाद में पहले कुछ क्वेश्चन दिखाता हूं। तो बच्चा ये होता है प्लस में कॉस थीटा। कैसे होता है, क्यों होता है, इसके बारे में अभी विस्तार से बताऊंगा, अगले दस मिनट तक मुझे देखते रहना। कॉट नब्बे माइनस थीटा ये क्या होगा, प्लस में टेन नब्बे माइनस, सॉरी प्लस में टेन थीटा। अगला बताओ, कॉसेक नब्बे माइनस थीटा क्या होगा, कॉसेक है तो सेक होगा, प्लस में सेक थीटा। कॉसेक सेक होगा पक्का ना? बताता हूं देखो कैसे। आओ इधर देखो, कंसेप्ट देखो। ये सभी क्या हैं, ये ऐसे लिखे गए हैं, एक दूसरे के अपोजिट हैं। क्या है? अपोजिट। और आगे वाला का है लिखा है, ये क्या है? अपोजिट है, समझना। साइन का अपोजिट होता है कॉसेक थीटा, कॉस का अपोजिट होता है क्या, सेक थीटा, टेन का होता है कॉट थीटा। अपोजिट का मतलब ऐसे समझो आप, जैसे मैं आपको कहूं कि तीन का अपोजिट बताओ तो क्या होगा, एक बटा तीन। आपने योगात्मक प्रतिलोम या गुणात्मक प्रतिलोम कुछ पढ़ा है? गुणात्मक प्रतिलोम में ऐसा होता है ना, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स में क्या होता है, अंश हर बदल जाते हैं, पलट जाते हैं ना, ऐसे आप समझ लो। गुणात्मक प्रतिलोम का बच्चा ये होता है मतलब कि उनको दोनों को आपस में गुणा करो तो एक आ जाए, ठीक है, वही क्या होते हैं गुणात्मक प्रतिलोम। जैसे तीन का गुणात्मक प्रतिलोम एक बटा तीन है, इनका आपस में मल्टीपल करो तो वन आ जाए, इसी को क्या बोलते हैं, गुणात्मक प्रतिलोम, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, ठीक है। तो वैसे इसका भी है, अगर कहा जाए साइन का तो साइन का क्या होगा, साइन थीटा का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा, कॉसेक थीटा। क्या होगा, कॉसेक थीटा, ठीक है। बताता हूं कैसे और क्यों उसके बारे में। यहाँ पे देखो, तो साइन का ये अपोजिट हो गया, कॉस का हो गया, टेन का हो गया। इधर क्या है? इधर ये इनका चेंजिंग है। इनका चेंजिंग का मतलब जानते हो, जब कोण का बदलाव होता है, जैसे फॉर एग्जांपल ऐसे समझो, जब साइन नब्बे माइनस थीटा होता है तो या साइन कॉस टेन कोई भी कोण हो, नब्बे और 270 वाले में राशि परिवर्तन होता है, बाकी किसी में चेंजिंग नहीं होता है, ठीक है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पढ़ाएँगे तो आपको बताएँगे, साइन नब्बे माइनस थीटा, साइन नब्बे प्लस थीटा, साइन एक सौ अस्सी माइनस थीटा, एक सौ अस्सी प्लस थीटा, दो सौ सत्तर माइनस थीटा, दो सौ सत्तर प्लस थीटा, तीन सौ सात माइनस तीन सौ साठ प्लस, ऐसे होता है, ठीक है। तो साइन किसमें बदल जाता है? कॉस में। कॉस किसमें? साइन में। टेन कॉट में, कॉसेक सेक में, सेक कॉसेक में और टेन कॉट में। इसका मतलब क्या है, मैं बार बार क्या लिखा हूं बताता हूं। ये इनका चेंजिंग वाला याद रखना, अपोजिट अलग चीज है, चेंजिंग अलग चीज है। आप ऐसे समझ लो इसको ना भूलने के लिए कि इनका क्या है, इन, इन सबके साथ हुआ बियाह भाई, साइन का कॉसेक के साथ, कॉस का सेक के साथ, टेन का कॉट के साथ। लेकिन बियाह के बाद इनके हो जाते हैं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर, ठीक है। ये क्या होते हैं, बदल जाते हैं। इनका हुआ तो था कॉसेक के साथ, लेकिन ये रहने लगे बाद में कॉस के साथ, ठीक है। तो कॉस भी रहने लगा इनके साथ। अब क्या बचा, गड़बड़ किसके साथ हुआ? गड़बड़ कॉसेक के साथ हुआ। क्यों? क्योंकि पहले साइन क्या था, कॉसेक के साथ था। फिर कॉसेक क्या करता है, सेक के साथ हो जाता है। सेक कौन है? सेक भैया इनके वाले का है, समझ रहे हो। जैसे दो जोड़े कहीं रह रहे हो, वो अपनी हस्बैंड वाइफ क्या बने, मतलब अपनी अप, अगले से अदली बदली कर लें, ऐसे समझ लो आप बस। इससे और अच्छा एग्जाम्पल हो ही नहीं सकता है, ठीक है। बात समझ में आया ना, ना भूलने के लिए इसमें। बाकी टेन में कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, टेन में टेन कॉट में बदलता है और टेन का अपोजिट भी कॉट ही होता है और कॉट टेन में बदलता है। ये बिल्कुल एकदम पूरा वफादार लायल है, हंड्रेड परसेंट, ठीक है। साइन और कॉस ये दोनों गड़बड़ कर जाते हैं, जिनके साथ होना था उनके साथ नहीं हुए, चेंजिंग वाले में ये गड़बड़ कर जाते हैं, ठीक है। साइन कॉस में बदल जाता है और कॉस साइन में बदल जाता है, ये याद रखना विशेष, यही मेन पॉइंट वाली बात है। बदलता कब है, किस किस सिचुएशन में बदलता है, जब कोण नब्बे का बनता है तब उसमें, और दो सौ सत्तर वाले में। बात समझ पाए ना? जैसे यहाँ पे समझना, पूरा सारा पॉइंट अच्छे से समझ लो तभी जाना वीडियो छोड़ के, वरना कुछ आए वाएगा नहीं। जैसे मैंने लिखा साइन नब्बे प्लस थीटा, ठीक है, समझना। अभी मैं चिन्ह की बात नहीं करूँगा, अभी सिर्फ बदलाव की बात करूँगा कि कौन किसमें बदलता है, बस। नब्बे माइनस थीटा, तो भाई साहब साइन दोनों है ना, याद रखना ये किसमें बदल जाएगा, ये कॉस में बदल जाएगा, किसमें, कॉस थीटा। इनका यूज क्या आप कहोगे, क्या फालतू का मतलब कर रहे हो, क्या मतलब है इसका यूज क्या है, बताता हूं तुम्हें। देखो इनका यूज कहाँ लगता है, तत्काल यूज करके देखो तुरंत फटाफट। जैसे आपने पढ़ा होगा कि साइन नब्बे अंश का मान, पढ़े हो भैया? हाँ बाबुआ पढ़े हो ना? साइन नब्बे अंश का मान त्रिकोणमितीय का जो सारणी बनाया था उसमें मैं तुम्हें दिखाया था वन होता है, दिखाया था ना। लेकिन अगर मैं तुमसे यही पूछ लूँ कि ये चच्चा ही बताओ हो साइन एक सौ अस्सी अंश के मान का हुए हो, कितने का, एक सौ अस्सी, तो आप कहोगे है हम तो नब्बे तक पढ़े हैं, एक सौ अस्सी कहाँ पढ़ाए हो? वही लिए इसका यूज होगा जो बताया हूं अभी। तो इसको मैं लिख सकता हूं साइन एक सौ अस्सी को नब्बे प्लस नब्बे, बोलो लिख सकता हूं कि नहीं? अगर मैं नब्बे प्लस नब्बे लिख दिया तो बराबर बात वही हुई ना, एक सौ अस्सी हो जाएगा। अब ये वाला क्या है, कोण की जगह पे, थीटा की जगह पे, कोण क्या है, थीटा की जगह पे नब्बे है। साइन नब्बे प्लस थीटा देखो क्या होता है, कॉस थीटा होता है। क्या होता है, कॉस थीटा होता है। तो भाई साहब ये बदलेंगे किसमें, कॉस में, थीटा की जगह पे नब्बे है तो नब्बे, मान क्या आएगा, जो कॉस नब्बे का मान होता है वही क्या होगा, एक सौ अस्सी वाले का मान होगा। समझ में आया? तो कितना होता है, साइन जीरो का जीरो, कॉस जीरो का वन, इसका क्या होगा, जीरो होगा। तो साइन एक सौ अस्सी का क्या होगा, जीरो होगा। इसका यही यूज होता है, ठीक है। बात समझ पाए ना? हम्म, आया समझ में? जैसे कहा जाए कि साइन 120 अंश का मान बताओ, भाई साहब साइन 120 अंश का मान हमें नहीं पता है, तो हम क्या लिख सकते हैं इसको, साइन नब्बे प्लस तीस, बोलो लिख सकते हैं साइन नब्बे प्लस तीस। और तुम्हें पता है साइन किसमें बदलता है, साइन कॉस में बदलता है, कॉस थीटा, थीटा की जगह पे क्या है भाई साहब, थीटा की जगह पे है तीस अंश, तो कॉस तीस का मान वही होता है जो साइन एक सौ बीस का होता है। तो रख दो, क्या होता है जो साइन साठ का होता है, रूट तीन बटा दो। बात समझ में आया भैया बाबू? तो ये क्या था, ये एक कहानी थी त्रिकोणमिति की, बड़ा अच्छी वाली थी, इंपॉर्टेंट वाली। समझ पाए ना कि कौन किसमें चेंज होता है, नब्बे प्लस थीटा नब्बे माइनस थीटा। कक्षा नौ दस में हो ना तो तुम्हारे लिए संजीवनी है ये। और अगर ssc का एग्जाम वगैरह दे रहे हो, सीजीएल वगैरह बैंकिंग का, तो इसको नहीं पढ़ोगे ना तो कुछ नहीं होने वाला है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, आना चाहिए आपको। बात समझ में आई? एक चीज और यहाँ पर मैं आपको क्लियरली बता दूं, देखो साइन जैसे अगर नब्बे माइनस थीटा है और आ, साइन नब्बे प्लस थीटा, समझते चलना, और साइन में ही है दो सौ सत्तर, क्या है दो सौ सत्तर प्लस थीटा या दो सौ सत्तर माइनस थीटा, इसी इतने में राशि परिवर्तन होता है, ठीक है, बाकी में नहीं होता है। जैसे अगर तुमसे कहीं पूछा जाए कि साइन तीन सौ साठ प्लस थीटा क्या होगा, तो याद रखना तीन सौ साठ प्लस थीटा जो साइन का है वो साइन थीटा ही होगा, ये कुछ और में नहीं जाएगा। हाँ चिन्ह की बात अभी नहीं कर रहा हूं, यहाँ पे प्लस माइनस की याद रखना। चिन्ह का क्या होता है system, A S T C, A F T C, चारों चतुर्थांश में। तो नब्बे प्लस थीटा किसमें जाएगा, पहले वाले में चला जाएगा, सभी पॉजिटिव होता है तो साइन थीटा ही होगा। ये बात सही है। चिन्ह के बारे में बताऊंगा अलग क्लास में, क्योंकि वो एक बड़ी कहानी होती है, क्योंकि कुछ क्या है राशि परिवर्तन होने के बाद माइनस प्लस में हो जाते हैं, फिलहाल ये सही है, नहीं होता माइनस में। तो साइन 360 प्लस थीटा साइन ही होगा, कॉस में नहीं बदलेगा। साइन 180 माइनस थीटा साइन ही रहेगा, कॉस में नहीं बदलेगा। सिर्फ 270 रहेगा या 90 रहेगा, चाहे प्लस चाहे माइनस तो बदल जाएगा, याद रखना, ठीक है।
सभी को बात समझ में आ रही है ना मेरी, क्या कह रहा हूँ मैं? अगर इसके तीन चार पाँच वीडियो बनाऊँगा ऐसे छोटे छोटे दस दस मिनट पाँच पाँच मिनट के, तब ये सारी चीज़ें क्लियर होंगी। लेकिन तुम देखना चाहते नहीं हो, ना तो क्लास पूरा देखो, ना तो लाइक करो, ना ही शेयर करो, बस डाउनलोड कर लेते चुप्पे से। ऐसे काम चलता नहीं भैया, ठीक है? ईमानदारी से देखो, प्यार से देखो, समझो, अच्छा रहेगा, समझ में आएगा। तो मुझे ये बताओ आप लोग, चलो ईमानदारी से बताओ, ये बताओ, क्वेश्चन है, हम्म, अगर मैं तुमसे पूछूँ कि ये बताओ, जैसे मैंने बताया फिर तोड़ तोड़ के, साइन एक सौ अस्सी अंश का मान, साइन एक सौ पचास अंश का मान, जैसे बताया ऐसे तोड़ तोड़ के निकालना, साइन एक सौ बीस अंश का मान, साइन नब्बे अंश का मान, साइन ज़ीरो अंश का मान, ये सभी निकाल लोगे ना पक्का? कर लेना, मुझे बताना। तो मैं ये सेशन यहीं पे एंड करूंगा, ठीक है? और हाँ एक चीज़ और चलते चलते क्या पता है, ऐसे छात्र जो बिल्कुल सीरियसली गणित सीखना चाहते हैं भाई मेरे, बिल्कुल सीरियसली, उनके लिए सत्ताईस तारीख से आ रहा है न्यू बैच। सत्ताईस तारीख से एक न्यू बैच आ रहा है, संगम बैच। क्या आ रहा है? संगम बैच आने वाले सत्ताईस अक्टूबर से। ऐसे छात्र जो सीरियसली सीखना चाहते हैं, इसका स्क्रीनशॉट लेकर के व्हाट्सअप मैसेज करें। इसका फीस बहुत ही कम है, इंक्वायरी करें, एक बार नंबर पर फ़ोन करें या व्हाट्सअप करें, जिनको भी सीखना है, जो सीरियस है, ओनली सीरियस, जो एक महीना हम सीखना चाहते हैं, डायरेक्ट हमसे डाउट पूछेंगे, हमारे साथ रह के अच्छे से पढ़ाई करेंगे ढंग से, हम उनकी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे, बस वो सिर्फ पढ़ेंगे, वही संपर्क करेंगे। बाकी आप फ्री पढ़ना चाहते हो ऐसे यूट्यूब में सब्सक्राइब कर लो, पढ़ते रहो। ये बैच फ्री नहीं है, फीस बहुत ही कम है। आप मान लो कि एक महीने का फीस चालीस से बयालीस रुपये महीना होगा, और एक साल के अंदर आप मास्टर बन जाओगे, चाहे डेली पंद्रह मिनट पढ़ो, बीस मिनट तब भी। लेकिन अगर एक महीना पढ़ना चाहते हो तो डेली आपको कम से कम दो से तीन घंटे पढ़ना होगा। दो से तीन घंटे पढ़ोगे, आपको एक महीना मास्टर बना देंगे। ठीक है, धन्यवाद। कुछ भी कहना है तो कमेंट में बताना।